आप देख रहे हैं समाचार एपुजेट पुलिस पार्टी के उपर फायर जोग दिया। पुलिस पार्टी ने उचितर नीती वाब बल प्रयोग के द्वारा गारी में बैठे चारवी को को ग्रफतार करने में सफलता साथ की वद्दो बदमास अंधेरे का फाइदा उठाते हुए फरार होने में सफल हो गए। ग्रफतार अव्युक्तो में सर्फराज उर्फ सेरू निवासी गहिला मौव जाकिर अली उर्फ गुड़ू निवासी भूलिया मौव दसरत यादव निवासी बुरका थाना जोनपूर परविज निवासी लाल गंजु उक्त अव्युक्तो के पास से एक बारा बोर तमंच पीन कार तूस 315 वो दो चाकू दो चोरी की मोटर साइकल एकिनोवा कार लूटी हुई लूट में प्रयोक होने वाली इंडिगो कार साथ 70,000 नगत चार फदी पहचान पत्र बरामद हुए यह जानकारी आज पुलिस कप्तान ने पुलिस लाइन इस साइंग कॉंप्लेक्स म जर्ये खुलासा किया मुप से यह है कि यह पूरा गेंग बना के चलते हैं और टुक लूट के समय इसके ड्राइबर और क्लीन बगएरा को बंधक बना देते हैं उसके बाद ही ट्रक लेके चले जाते हैं और मोटसाइकल भी लूट की गटना है ये लोग करते हैं ये गैंग पूरा थाना लाल गंज पूलिस अब हमारे यहां क्राइम ब्रांच के जो टीम इंचार्जियों के द्वारा गिरफतार किया गया है इनसे बरामत की दो तमंचे दो चाकू एक मोटसाइकल लूट दो मोटसाइकल लूट की मोटसाइकल है लूट में प्रियोग होने वाली एक अज़त इंडिगो कार्थ और इनसे लूट के सत्तर हजार रुपे बरामत हुए है और मेन चीज इनका है कि पूरे वाहन पुजे से लूटते हैं उसकी ID कागज उसका फर्जी तैयर कर लेते हैं फर्जी ID पर उसको चलाते रहते हैं तो एक तरीके से ये पूरा फर्जी फिकेशन है और इनसे हमने चार अदद फर्जी पहचान पत्र भी बरामत किये है तो इस तरह ये लुटेरा गैंग तो है ही, साधी साथ भरजी सर्टिफिकेट बनाने में भी माहिर गैंग है जिसको ये गलत तरीके से वाहनों को लूट करके क्राइम में इस्तिमाल करते हैं कियम कियम दाजयों में गटना लियाम दिया है? अब उत्तर प्रदेश में और इसका जो उत्तर प्रदेश में तो में नुपसे जो यहां के हैं और जाकिर उर्फ गुड्डू है, इसने बंबई में चार गटनाए में सामिल रहा है क्राइम नंबर नहीं मिल पाया बट एक थाना किंग सर्कल मंबई में, थाना गोरे गाउं में, थाना बोरी बली में और थाना पी अनबी में गोरे गाउं में लूट की थी इसने, बाकी तीनों थानों में, चोरी की घटनाओं में ये बन शिकता है, नाम जब रहा है एक दूसरा मामला है